हेलो बच्चों कैसे हो आप सभी लोग उम्मीद करता हूं कि सारे लोग ठीक होंगे बच्चों जैसे कि आपको मालू है कि हम लोग क्लास 9 का गड़ित पढ़ रहते हैं और आपको याद भी होगा कि पिछले क्लास मैंने सिखाया था या बताया था कि अब हम लोग मंदे से एक नए चीज पढ़ने वाले एक दोप तो एक दोप्डु पढ़ने वाले लेक भी चैप्टर परने वाली तो यह जो जिन्या चेप्टर है पिटा वहां कि नमबर इसको हिंदी में बोलते हैं संख्या पध्धती तो सारे बच्चे इस निव चैप्टर की एकदम देखो निव सुरुआत हो रही है तो इस निव चैप्टर को सारे बच्चे पढ़ने के लिए लेडी हैं इस निव चैप्टर पढ़ने के लिए रेडी हैं हम लोग की तब निव सुरुआत अपकर रही हैं है ना कोई भी बच्चा माइक नहीं ओन करेगा बीच में सारे लोग इस चैप्टर की हेडिंग लगा देजिए अपनी कॉपी में नंबर सिस्टम बहुत मजाने वाला है चैप्टर लेगे तो नंबर सिस्टम की सुरुवात हम लोग सबसे पहले करेंगे नचूरल नंबर से इसको हिंदी में बोलते हैं प्राकृतिक संख्याएं तो चैप्टर का नाम लग गया होगा तो चैप्टर का नाम आपको ने लिखी दिया अब टॉपिक का नाम लिख द क्या यहां तो समने हेरिंग लगा दी कि अधिक है बहुत बढ़ियां कि बहुत बढ़ियां ठीक है तो दिखो बेटा नेचनल नंबर्स होते हैं तो जिन भी संख्याओं से आप गड़ना करते हैं या फिर गिनती की संख्याओं अगर मैं सौट पाम में बोलूं तो बेटा गिनती की संख्याओं को ही कि गिनती की संख्याओं को ही क्या बोलते हैं तो गिनती की संख्याओं को ही प्राकृतिक संख्याओं किसी भी बच्चे से बोल दीजे एक छोटा समाली जे बच्चा है जो की 1,2 या अगर उसको काउंटिंग सिखाया गया है तो अगर आप बोलेंगे कि बताओ बेटा या बताओ आप गिनती की सुरुवार कहां से होती है या फिर ऐसे कोल दो की चलो मेरे को गिनती सुना तो तुरत कहेगा 1,2,3,4 डाउट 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 इस तरी की सुनाता स्टाट करे तो इनी संख्याओं को ही हम लोग बोलते हैं प्राकृति संख्या क्यों कि गिंती की संख्याओं को ही प्राकृति संख्या बोलते हैं दलबीर सिंग के नाम से बच्चा तो जीरो से स्टार्ट करता तो बेटा जीरो से स्टार्ट हम लोग कभी ने करते हैं किसी को सुना है ग तो आप सभी को समझ में आया ना कि गिनती की सुरुवात कहां से होती है तो गिनती की सुरुवात बन से होती है तो अगर कोई पूछे कि बताओ प्राकृतिक संख्या क्या होती है तो बोलना कि गिनती की संख्याओं को ही प्राकृतिक संख्या होती है अगर कोई पूछे कि ब करो और अगर नहीं तो एंटाइप कर सकते हैं कि अ कि अ है तरुन चौहांथ देखो बैठा गिंती की संख्याओं को ही बोलते हैं प्राध्रतिक संख्या ठीक हैं गिंती की सिरॉत आप कहां से करोगे मालो मैंने बोला कि चलो तुमसे तरह बोल दिया है चलो गिंधी सुनाओ तो थी तरीकर सुनाओगे तो इन्हीं की संख्याओं को यह जो संख्या है मैं नाम ले रहा हूं इन्हीं को बोलते हैं कि पैट्रिक संख्या चालो वर्च आप सभी ने इसको सीख लिए अब बताओ यहां पर कितने बैलून हैं यहां पर बिटा कितने बैलून है बताओ जबाओ जबाओ बन ओके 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 अब यहां पर बताओ यहां पर कितने है यहां पर बताओ कितने है फाइव बहुत बढ़िया पूछ लेते हैं यहां बेगिन कर पताब यहां भी कितने हैं कि थार्ड वाले में कितने हैं थार्ड वाले में उठाब किस वाले में बहुत बढ़ियां तो आठ बैरून है ठीक है दिखो ध्यां से जिस बच्चे को नहीं सुन्मे आ रहा तो हम क्या करवा रहा हैं काउंटिंग करवा रहा हैं तो यह पाला बैरून यह दूसरा तो यह यलो वाला तीसरा यह दूको और इन वाला चौथा और यह रेड़ वाला बढ़िया तो टाब जाके फाई ठीक है इसमें किन हो इसमें गिनना चाह भे तो यह क्या है यह पहला है रहा है तो यह पहला ठीक है पैटा ओ पाईप तो प्राकृतिक संख्या बोलते हैं चालो अब देखो गटा प्राकृतिक संख्या बोलते हैं प्राकृतिक संख्या बहुत इंपॉर्टिक संख्या को हमें साथ न से दिखाते हैं एन फार क्या होता है ने चुरल नबर नचुरल नबर एण और निचुरल नबर इसारे बच्चे इस वाले पेज का हना स्क्रीन सौट ले लेंगे या फिर या फिर नोट कर लेंगे जो भी आपको अच्छा लगता हो लेकिन नोट से जरूर से जरूर बनाएंगे ठीक है आपको अच्छा लिखा गया है कि प्राकृतिक संख्याओं में सुन्य को सामिल नहीं किया गया है इस बात को भी आप दियान रखेंगे अब यह अपने आप से पूछ रहा है यही चीज आप से बता रहा है इस बोल रहा है कि मैं एक प्राकृतिक संख्या नहीं हूं ठीक है यही चीज आप से बता ही जा रही है कि सब को समझ में आया कि अब आप से मैं प्रश्न पोचूंगा इस वाले प्रश्न का सबी लोग उत्तर देंगे और इसका उत्तर आप जानते हैं कहां देना होता है कि ओल से देना होता है ठीक है जल्दी से इसका उत्तर करिए कि कि अरव इसका उत्तरे वड़र्य। कि वड़र्य को मैं थे आप से साथ़र्य प्रश्न का उट्रण प्रश्नी भी आप करिए कि अधर प्यावस सवाल है बहुत ही छोटा सवाल है जो भी मैंने आपको सिखाया उसी पर अधारित है इसलिए मैं चाहता हूं कि जितने भी बच्चे आंसर करें वह करें ठीक है अच्छे और मैं बता देना चाहता हूं तो जिन भी बच्चों को आंसर करने नहीं आता है उनको मैं सिखा देता हूं तो इस प्रकार से एक बॉक्स माइब इस बॉक्स में यहां नीचे टिकया बटा यहां नीचे एक क्तिविटीज लिखाऊगा हुद है है कि इस वाले बटनको बिटा दबाना एक है इसको दबाओके ऑन्हाला लिखाराए वा यहां पिरशाओ को क्लिक करना यह कि इसको दबाना जो इसको दबाओगे तो इस प्रुकार से इक बॉक्स बंजाएगा इस बॉक्स में लिखा राएगा question number one और इसके चार विकल यानि कि A B C D यहां पर अपना जो भी आपको सही answer लगे उसको click कर देना ठीक है क्लिक करने के बाद यहां पर लिखाएगा vote भी ओ टी इस वाले बटन को क्या कर देना बटा दबा देना वोट वाले बटन को जो इस वोट के बटन को दबाओगे तुम्हारा जो answer है न वो मेरे पास चलाएगा ठीक है तो जल्दी से इसका answer दो आप लोग पोल में इस प्रकार से मुझे सारे बच्चों का answer चाहिए सारे बच्चों का अगर आपको नहीं आता है तो आपको सिखा भी दिया गया कैसे करना है answer ठीक है सारे बच्चे का answer चाहिए अभी भी तीन बच्चों ने उत्तर नहीं दिया है तीन बच्चों ने अभी तक उत्तर नहीं दिया है तो बच्चे हुए तीन बच्चे लिसका उत्तर करिए बच्चे हुए तीन बच्चे लिसका उत्तर करिए बच्चे हुए तीन बच्चे भी भाई पाई पक despu सो झाला प्रग्रामसे को पोल का ईसर करना होता है मंत पूल बंद कर रही है है और चैट अन्ट फेडिआ जैको कर है गात रख गरो में है कांसा ना सिर पर इस आन्ट होग कि पूर एंदी अब शुचर अब बश्चर नहीं अब शुचर निए अब शुचर ने नहीं हो इसकोशन को शुचर परणें कि अब शुचर नहीं नहीं है मैं में कि निम में से कॉन क्या प्राकृतिक संख्या तो आपको शिखाए गया एंगी निच्छल संख्या होते हैं गिंति की संख्या अगे बढ़ते जाना है तो क्या 1 होगा इसका अंसर नहीं होगा क्या जीरों होगा नहीं होगा क्या निगेटिव में कोई संख्या होगी नहीं होगी सही उतर कौन सा होगा सी वालबतर यानि कि फाइब होगा कि सब को समझ में आया है कि सब को समझ में आया अगर हां तो वाई टाइप करो ठीक है अगर समझ में आया ना बेटा तो यह एक और कोश्चन है इसको भी करके दिखाओ सभी को इस कोश्चन को भी करके दिखाओ बेटा इसकोश्चन को भी करके दिखाओ ते इसकोश्चन को भी करके दिखाओ ते प्रूब दिखाओ तो भी कर दोने हमाँ आया विए लिखाओ ते आया गा करे दिखाओ ते कर दो बाकी बच्चे भी आंसर करिए ठीक है अभी एक बच्चे ने उत्तर नहीं किया है ठीक है चल्ड़ अच्छी बात है ग्राप तो बढ़ा इतना तो मैं पाहूँगा अभी भी लेकिन एक बच्चे ने उत्तर नहीं किया है ठीक है मैं देख पा रहा हूं अपनी स्क्रीन पर जो बटा कोई बात नहीं कुछ बचो ने सही आंसर किया है कुछ बचो ने का रातुपतर किया है मैं आपको इसको सिखा दे पाऊं फिर से तो पोल हम बंद करने वाले हैं पांच सेकेंड और पांच चार ती गर भी मिद्धा देख देख हो है हमने चाट आउन कर दिया chat मिट सकते हैं कि लिए को संधया नहीं है कि फ्रकर्ट्ति शंख्या मैं होगी यांव कॉटर नहीं होगा ठीक है अ 10,001 वह प्राकर्टिक संख्या और याणि आपका उत्तर नहीं होगा आच़ यहको प्रक्रितिक क्वेर है ओग सब्सक्राइब के हाँिह सब्सक्राइब में महाझें क्या सब को समझ में आ गया हुआ है है Q. कर दिया और पोल सेक्षिन हमने आउन कर दिया इसका आंसर कर दिया इसका आंसर कर दिया बहुत ही प्यारा सु सवाल है यह आंसर कर दिया कि सब लोग कोशिज करेंगे सही उत्तर देड़ा कोई बचा गलत तर नहीं करेंगा कि इस अब कर दिया आए कि इस ने आए कि इस अब कर दो कि अब कर दो कि झाल झाल कि बाखी बच्ची भी इसका उतर गड़ी थी मैं देख पारा हूं कि अभी कुछ बच्चों ने उतर नहीं दिया है अभी तक दो बच्चों ने उतर इसका नहीं दिया है तो जो दो बच्चे हुए बच्चे हैं उसका उतर करिया अभी तक जो नहीं दिया उतर बागी सब ने उतर दिया सब ने अभी तक जो बच्चे ने और दिया उतर ठीक है अचीगा आथ है चलो बटाव हम चैट आन कर रही है पोल बंद कर नहीं ठीक है चैट में इसका उतर लेको आप सभी लोग हुआ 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 है लिखा है कि निम्न में से पहली पांच प्रकृतिक संख्याओं की पाचान केजिए पहली पांच प्रकृतिक संख्या है वेटा तो गिंती की संख्याओं को ही तो प्रकृतिक संख्या बोलते हैं या कि हें पहली पांच इनलों एक तो abbreviation चार पांच यह तो है पहली पांच इलाद को बता प्रतिकести के संख्या इसकी अलांव की एवर यह भी नहीं होगा यह कि इसको किसको समझ में आया ज़रा चैट में निखना इसको किसको समझ में आगया तो सभी ने देखा कि इसका स्थीव अलोटर करेक्टर लगा अब अपनी कॉपी में या आपने नोट बुक में हेडिक लगाओ पूरोने संख्याएं इसको इनलीज में बोलते हैं अब नमबर्स जब हेडिंग लग जाएगी तो वाई टाइप कर दीजेगा अब अपनी कॉपे में हेडिंग लगाईए हेडिंग लगने के बाद वाई टाइप करेंगे अब अब ने कि लगा दिया बहुत बढ़िया चलव पर इसको स्टार्ट करते हैं पढ़ना इस वाई शार्ट करते हैं अब देखों विटा हम लोगा पढ़ने वाले हैं प्रोर्डर संख्याएं नहीं आप आप आपने जो सीखा था आप आप कि अशली को zgशे कального क्या सीखा था वह कि संख्यां सीखाता कि प्राकेश को सुरुवाद एक से होती ही त झांध है है और आप क्या करिये आप इन फ्राक्शन ख्याओं में ले जाकर दोग्यों संब्लेट नि निए तो जो ही आप जीरू को सम्मिलित करते हैं इन प्राक्रिक संख्याओं में इसका नाम प्राक्रिक संख्या से तुरंत बदल करके हो जाता है हो जाता है बटाओ पुरोनर संख्या है इसका नाम हो जाता है पुरोनर संख्या है कि सब्सक्राइब कर लेते हैं तो उसको बोलते हैं कि आप पुरुडशन है तो आप इसको नोट कर लो ठीक है या फिर इसका स्क्रीन सौट लेगा किसे बटा नोट कर लीजे अफिर नोट स्कुक में या फिर इसके लीन सौट ले लीजे नोट को गया बटा दल बीरी सिंधी के नाम से जो बच्चा है कैमरा बंद रखिए माई के बंद रखिए अधर को यहां पे लिपा है जी रो पॉमा एक कॉमा दो कॉमा तीन कॉमा चार सब विसार क्या है पोर्ड संख्याओं कौन बताएगा ओम क्रकास जोट बागी लोग को हाग बढ़िया तो प्राक्रिटिक संख्याओं को बटा कैपिटल N से दिखाते थे उसी प्रिकार अगर पुर्ड संख्याओं की बात के रहें यानि गोल नंबर्स की बारे में बात के रहें को कौनल नंबर को ड़िखा किसे लिखाते हैं मेस है यां तक सभीओं नो प्रπα्रो जाएगा संघ्या सवाल करवा है है इसके बाद मैं सवाल पूछूंगा जोगा अभी को पढ़ाया इसी पर आधारिक प्रेशन्स कि अगर ने नोट कर लिया अगर सबने नोट कर लिया चलो पिर देर किस बाद की सवाल कर लेते हैं पिर नेक काम में देरी नहीं करने चीह क्यों अच्छों चैट हमने बंद कर दिया वह नहीं हमने आउन को थी चलिए बटार अगर conventional काम Μटटू कि अगर सबने चलो सुन है कि यह स法फ कि प्रेशन्स झाल झाल जाल झाल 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 विल्कुल हाँ वी वाला उपर करेक्ट होगा एंड याट्स वाई हम लोग क्या करेंगे वी वाला उपर कुछ सही करेंगे सब को समझ में आया हूँ इसको भी जाल आया हूँ इसको वी स्क्रीन पर अड़ला परश्चन इसको भी सौफ़ करते आप तो बताएंगे वाला पर आया हूँ आप याटी प्यारा से सवाब इसको भी स्क्रीन पर आया हूँ आप इसको फोड़ा पर आया है पाती बच्ची भी बताएंगे कि पुछा जारा कि निम्ज में से कौन सी शन्ख्या सबसे छोटी पुर्ड़ संख्या है सबसे चोटी पुर्ड़ संख्या सबसे चोटी बढ़ला पर सारी लोगों थाई चार्ट नाम सारी पोल झोड़ों September 15th को सारी लोगों पोल फशोन है्जा तो सारी द दादमितना फ़र सारी लोगों में लोग CR台ों सारी लोगों क्यास में मत्मा थो जाए टूखिश जातादान सारी लोगों थाया झाल झाल जा रहा है। वह हम फॉल बंद करते जा रहा है। सिर्फ पांच सेकेंद जा रहा है। पांच सेकेंद के बाद हम फॉल बंद रहा है। तो 5,4,3,2,1 टाइम औरुट है। सब्सक्राइब चैट में इसका लिकर कोई आंसर बताओ कि इस कुछन को लगाने में कुछ लोग कन्फ्यूज हो गया है ठीक है मैं उनका कन्फ्यूजन दूर तर पिता हूं इसको कटा कन्फ्यूज नहीं होना है चैनल लिखना है कि कौसे संख्या शमसे चोटी के संख्या है कि यार दुरूना है कि कोट संख्या की सुरुआ था यहीं सबसे चोटी कोड़ संख्या उसी सबसे ढ is gwin ? माइनस यृ होग nämा UIKing , इसThis hir तो नहीं होग जिरीड़ पर्ड़には दे मैं ₹ force सब्सक्राइब तो कौन सा उतता है ये डीव अलवटर शाही है खिसक्स बच्चे का सही का तरह चैट में अपना नाम लेखां किस किस बच्चे का यह साह्थ यह साल सही तक्च का नाम लेखना चाहते हैं इंका इंका सहीता, मोनिका, शुर्थी, संगीता, आसा, ज़रवीप, तुसी, इंकुप, ओके, और पसे तने ही नोपसाई था, बातिलों पने सहीता, भारती, ठीके, अच्छे, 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 पुर्वी बात नहीं, ये भीका बिन नहीं सहीता, आगले वाले तुर्ष पुरा पुरा अपना प्रयास करेंगे, ठीके, ये लोग का सहीता, अच्छी बाद, बहुती बढ़िया, चलो, अब और आगे कंटीनियो करो, विटा, ये रहा आपकी स्थे अलवा दोश्य, चलो, फिलिसका भी आतर करो, आप लोग पोल में, तो मैं चैट बंद कर देता अच्छी बाद, ये इव। आपकी स्थे अच्छी बाद, का लग टोदम चैट पहूला के विटार आतर करेंगे, प्रणत, मैं पार आतर को, इंच विए, ये इव। ये है, छिए। हैथ माइक कान मैं भॉल ना है कि कुतनी बार ने बताया जयात है आज माइ कांसंटीब कभी नहीं भोलना होता है कि अगर आप उत्तर आता है या Rohrभव देलां है उसके लिए और ऑन तर देन वर मुठ भॉकरmar झाल झाल पेटा आपके पास 10 सेकंड का समय है तो जीन में चोने अपीदे कुटर नहीं दिया है सिर्फ 10 सेकंड का उपतर है आपके पास उसके पास से हम ये पोल बन कर देंगी तो दस, नौ, आठ, साथ, छे, पांच, चार, तीन, दू, एक, समय संब्स तो देखा क्या है लिखा है कि निम में से पाहली पाच बोड़ संख्याओं की पाचान की जी तो पाहली पाच बोड़ संख्याओं की आपको पाचान कर लिए पाच बोड़ संख्याओं की सुरवात लिए उपकी बटा जी लो सी, जी रो, वान, तू, थ्रे, पोड़, इमको की निलों? देखो एक तो ये पाहला हो गया, ये दूसरा, ये कीसरा, ये च्वाका, और ये पाच बोड़, ये पाच बोड़, ये पाटी तो होगा, दो सिस होगी होगी से पुसिए वाला पाट होगा, इस भी तरिक्तांसर पांस होगा, ये वाला, सबसोंच में आया? अब अपनी कॉम्पी में एडिव लगा देजी इन पीजर्स इसको इंगलिस सो बोलते हैं प्रोराम सब्सूरि इंगलिस में बोलते हैं अब अरिंदी में बोलते हैं प्रोरांट सारे विल्गें घुय इसका vy लगा दिया बच्चों कि आपने इस ताइडी लगाया है अगर हां तो वाइट है विद्ध गड़ूंग अगर फिर मैं इसको सिखाता हूं किया कि लिए धैड़ तो दिनको सबसे पहले एक अधर आप तो रोड़ांग सीखना है कि दानात्म इसके बाले आप कुछ थोड़ा सा धनात्मांसंख्याओं कि भी बाते हैं कि तेखो विटा होता है जी है कि हम्मेट कि सुछिए है कि घाज लिए इससे रीह बनाते हैं इक पीचमें जीयरो होता है इसके दाएं तरफ प्लस 1, प्लस 2, प्लस 3 and so on, इसके इस तरफ माइनस 1, माइनस 2, माइनस 3, माइनस 4 and so on, इसे रिका हो रहा है, तो यह आत्या मैंने क्यू बनाया, अहां, उसके पीछे का लॉजिक इसको बुलते हैं संख्यारेःत ैंर इस संख्या रेका हैं, तो अगर भी रिलयो इधर देखोगे, तो क्या है जहन आत्मक संख्यार और दिनापश संख्याय में से जीदों से क्या होती है जीदों से बड़ी होती है वहीं अगर में जीदों संख्याओं को दुद्ध होगी रात्मक संख्याओं को दुद्ध होगी तो अश्वम में से क्या होती है छोटी होती है अगिन का नाम हो जाता है बिटा क्या सब को समझ में आया क्या सब को समझ में आया कि देहनात्मक और रिडात्मक संख्या है क्या होती ही जल्दी सिसका स्क्रीन शॉट लेवीजी क्या सब्सक्रीन शॉट लेवीजी सारे लोग ने स्क्रीन शॉट लेवीए इसका मतलब ही होता है प्लस पंदर है इसका मतलब ही होता है प्लस पंदर है आप समझना होगा कि अगर फ्रूसम क्या है उसके आप्षी नहीं लिखा है इसका मतलब ही है अगर बता वाल लेती है पांच प्लस पांच लिखासे जा सकते है विच्चों अगर हाँ तो भी आईटाइट करना और आगरणाईश दूए टाइट लिखा जा सकता है इसमें पूर दिबकत्वारी बात नहीं है अब बात करेंगे तो रडाकमक संख्याओं की बारे में तो रडाकमक संख्याओं यहां प्लस वन इदर प्लस वन प्लस तू प्लस थी एंड सो आगे बढ़ते जाओ तो इसके बाएं तरफ आप जाओ माइनस वन माइनस तू माइनस त्री एंस तरी के से पीछे बढ़ते जाओ इस सब क्या है रडाकमक संख्याओं को हमेशा माइनस चिन लगा करते ही व्यक्त किया जाता है विटा आप इनका रडाकमक चिन हटा नहीं सकते हैं आप इनका माइनस वाला चिन हटा नहीं क्या जाया तुरंद गलत हुजा है कि विटा क्या सब को समझ में आया यह कुप इकवल करके मैंने कट लगा दिया है कट कमा तभी तो वह बराबर नहीं और को आप जाली कोई बोलता है किसे बाताओ इस अर माइनस वाइस बाताओ आपसें बराबर हैं हाक जाता चै के वाई बोलो गया अ वोरो कर द Всем करे तुरे नहीं हो बिशन कि कि को यह को अज़ए अधित लगा है अच्छा अब Inc पर लेते हैं सुन्न की बारे में तो वेटा देखो सुन्न ना थुद अनात्मर होता है और ना ही रडात्मर होता है चीक है साब अच्छे यादर कीए इस सारी सुग आप नोट कर रहा हुँ ना वेटा सारी से लोह हुथ नोट कर रहा ना आको या फिर स्क्रेनसोट ले रहा और यह आ रहा पर यह रहा पहले बता का ति यह सक्था इंपोर्टेंट है अगर इसको आप नोट नहीं कर ओड़ि lucky अ giàय गड़ बाभि़िक गा से जो भी वच्चे स्क्रीन्सौट ले रहा है उसको बात मैं सिर्ट करेंगे लुद करेंगे कि करेंगे या बढ़ी के SAN ने नेहींगे उसके बात है अलो इसके बार हम लोग नेक्स्त लास में आगे कंटिणिनु करेंगे नेक्स्ट ग्लास में आगे हैं, अभी के लिए इल्माई रखते हैं, तो बताओ बच्चो आज की जी ग्लास है, आप सभी कुछ समझ में आई, ठीक है, और अगर किसी को भी कुछ परसान ही है, तो अपना डाउट पूछ सकते हैं, ये ग्लास यही पे ओपर होगी है,